नमस्ते दोस्तों तो आज हम बनाते हैं aloo papdi. Aloo papdi इस तरह से अगर बनाएँगे ना तो महीनों तक आप इसे खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और आखिर तक ये कुरकुरी ही रहेगी। इस तरह से एक बार अगर aloo papdi बना ली ना तो यकीन मानिए आप मार्केट से लाना तो भूल ही जाएँगे। इतनी कुरकुरी है और देख सकते बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, परफेक्ट रेसिपी है। इससे आप aloo papdi चाट भी बना सकते हैं। इसमें हमने आलू का यूज़ किया है तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने कच्चे आलू का ही यूज़ करना है। तो यहाँ पे एक आलू ले लिया है। आलू बड़ा था इसलिए मैंने एक लिया, अगर छोटे हैं तो दो लीजिएगा, या फिर आप कितनी क्वांटिटी में papadi बनाना चाहते हैं उस हिसाब से सारे मेजरमेंट कम ज़्यादा कर दीजिएगा। मैंने एक बड़ा आलू लिया है, ऊपर से छील लिया है। कच्चा ही आलू का यूज़ करना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाती है। ना ही आलू को उबालना है, ना ही यहाँ पे कद्दूकस करना है। सिर्फ आलू को छील लीजिए और छोटे-छोटे पीसेस में कट करिए। कट इसलिए करना है ताकि इसका महीन पेस्ट हमें मिल जाए। तो चलिए सीधे हम इसको मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसके साथ ही थोड़ा सा अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन हरी मिर्च ले ली है, या फिर आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लीजिएगा। बस इसको अब हमें पीसना है। तो आलू को पहले पल्स मोड पर पीसा था, बाद में उसको स्लो पर पीसा और देख लीजिए कितना महीन पेस्ट हमें यहाँ पे मिल चुका है। आलू तब ही पीस लीजिएगा जब आप ये snacks बना रहे हैं। तुरंत ही पीसना है और तुरंत ही इसका बना लेना है, क्योंकि इसे रखने के बाद ये काला पड़ता है। बिना पानी डाले ही हमने इसका पेस्ट बना लिया, क्योंकि आलू में अपना ही पानी होता है, तो इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ ना करिए पीसते वक्त। अब कुछ मसाले डालते हैं, सीधे आलू में ही डालेंगे। ऐसी बड़ी सी परात में इसको ले लीजिएगा और मसाले डाल देने हैं। मसाले के तौर पर हमने नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर डाला है। थोड़े से स्पाइसी अच्छे लगते हैं इसलिए मैंने दो चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डाला है। धनिया पाउडर डालेंगे करीब करीब एक चम्मच। हरी मिर्च और अदरक भी डाला था। तो चलिए इसे हाथ से ही मिलाते हैं। हाथ से ही मिलाइएगा तभी अच्छे से मिल जाएगा। अगर आप हाथ से कंफर्टेबल नहीं है तो आप चम्मच से भी मिला सकते हैं, लेकिन हाथ से मिलाएंगे तो क्या होगा, इसमें अगर कोई एक दो गुठड़ी रह भी गई आलू की साबुत तो आप उसे निकाल सकते हैं। अब लिया है बेसन, बाइंडिंग के लिए बेसन चाहिए तो यहाँ पे एक कटोरी मैंने बेसन लिया। देखते ही कितना लगेगा, इसमें जितना बेसन लगेगा हम उतना डालेंगे। इसमें पानी नहीं डालना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। इसमें बेसन आप अब इसका डो लगने तक डाल दीजिएगा। इसलिए मैंने पहले कहा था आलू कम ही ले लीजिएगा अगर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो। देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें बेसन को मिला रहे हैं।
इसे आप अगर घर में एक बार बना के रखेंगे ना तो यकीन मानिए छोटी मोटी भूख के लिए snacks के तौर पर या फिर टी टाइम snacks के लिए भी परफेक्ट रहेगा। देख सकते हैं आखिर में थोड़ा सा सूखा हमने बेसन लिया ताकि ये बहुत ही ज़्यादा चिपक जाता है, पूरी परात में चिपक गया है। तो सूखे बेसन के साथ इसको निकालिएगा और लास्ट में हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे ताकि ये हाथ पे चिपके नहीं। हाथ को अच्छे से धो लीजिएगा और बाद में थोड़ा सा ऑयल लेकर इसको मिलाने की कोशिश करिएगा, नहीं तो हाथ पे बहुत ही ज़्यादा चिपक जाता है। लेकिन जैसे जैसे सेट होगा ना तो बाद में नहीं चिपकेगा। तो मैंने इसको 10 मिनट के लिए साइड में रख दिया था। देख सकते हैं अच्छे से डो बन चुका है। इतना डो बनने तक हमें इसमें बेसन मिलाना होता है। अब थोड़ा सा मैंने इस चॉपर बोर्ड में तेल लगा के रखा है, बेलन पे भी तेल लगाया था ताकि ये चिपके नहीं। अब जितना हो सके उतना इसका पतला हम रोटी के जैसा बेलेंगे। पतला बेल लीजिएगा ताकि हमारी पूरी अच्छे से क्रिस्पी बने। इसके ऊपर कसूरी मेथी या फिर आप हरा धनिया कट कर भी डाल सकते हैं। करी पत्ता डालना चाहे तो वो भी आप बारीक कट करके डाल सकते हैं। लेकिन कसूरी मेथी का फ्लेवर अपने आप में बहुत ही बढ़िया होता है, तो मैंने कसूरी मेथी का ही यूज़ किया है। आप चाहे तो इसके ऊपर तिल भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। देख लीजिएगा हमने इसको पतला बेला है। अब क्या करेंगे, फोक की सहायता से इसके ऊपर ऐसे छेद करेंगे ताकि ये तेल में जाकर फूले नहीं। हमें इसको फुलाना नहीं है, हमें इसको क्रिस्पी और करारा जैसे मार्केट वाली papadi मिलती है ना वैसा ही बनाना है। इसके लिए हमने इसके ऊपर थोड़े थोड़े छेद कर लिए। छोटी कटोरी ली है और उसके माप से अब हम इसकी पूरियाँ कट करेंगे। आप चाहे तो थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेकर छोटी छोटी पूरी बेल भी सकते हैं, लेकिन वो प्रोसेस थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग रहेगी, तो ये परफेक्ट है। बड़ी सी रोटी बेल लीजिएगा और ऐसे छोटी कटोरी या छोटे ग्लास से इसको ऐसे कट करिएगा। देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है। या फिर आप ऐसे छोटे छोटे यहाँ पे लेकर इसको बेल भी सकते हैं, छोटा बड़ा, लेकिन इसको पतला बेलिएगा, इस बात का ध्यान दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे ढेर सारी पूरी बनकर तैयार है। तब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है, देख सकते हैं कितना थोड़ा सा तेल है इसमें ही अब ये पूरी पूरियाँ तलकर तैयार हो जाएगी, क्योंकि इसको तलने में ज़्यादा तेल नहीं लगता है। तेल का टेम्परेचर आप देख लीजिएगा। अब जितनी कढ़ाई में आएगी उतना हम डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे। इसमें आलू है तो ये थोड़े सॉफ्ट रहते हैं, तो इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छा सा करारा होने तक फ्राई करिएगा। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है, देख सकते हैं आप। चलिए इसको पलट देते हैं। परफेक्ट। अगर आपने इसके ऊपर छेद नहीं किए ना तो ये इतनी ज़्यादा फूल जाती है ना। अगर आपको फुली फुली सी पूरियाँ बनानी है तो आप छेद ना करिए, लेकिन मुझे ऐसे ही जो aloo papdi चाट के लिए होती है ना वैसी पूरी बनानी थी, इसलिए मैंने इसके ऊपर छेद किए। और इससे क्या होता है, करारी भी बनती है ताकि अंदर तक ये सेकती है।
तो यहाँ पे मैंने सारी पूरियाँ तलकर तैयार कर ली है, देख सकते हैं एक बैच तो तैयार है। इसकी आवाज़ सुनिए आप, है ना, बिल्कुल करारी बन जाती है। और ऑयल देखिए बिल्कुल भी हाथ पे नहीं लग रहा है, अभी ये गर्म ही है। ऐसा कुछ नहीं कि मैंने इसको ट्रांसपेरेंट पेपर पे या ऑब्जर्वेंट पेपर पे रखा, कुछ नहीं, सीधे परात में ही ले लिया। लेकिन इसने बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं किया था, परफेक्ट बनकर तैयार हो गई थी। तो आप भी इस तरह से aloo Papdi घर पर ज़रूर बनाइएगा। मेहमानों को इसे आप चाट बनाकर खिलाइए या फिर snacks के तौर पे, ये परफेक्ट ही है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिए।